Hello everyone, welcome to Swaroop classes YouTube channel. आज हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 18 के साथ, Physical Chemistry PYQs JEE mains, और ये है 29 जनवरी शिफ्ट 2 का क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Molality of 0.8 M H two S O four solution, density given है और हमसे मोलैलिटी जानना चाहते हैं और कैपिटल एम मोलैरिटी दिया गया है। क्वेश्चन है मोल कॉन्सेप्ट का या some basic concept of chemistry का। तो चलिए देखते हैं। हम लोग क्वेश्चन करने के लिए एक रिलेशन यूज करेंगे जो होगा स्मॉल एम मोलैरिटी का मोलैलिटी का मोलैरिटी के साथ। तो रिलेशन मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, हम लोग वैसे इसे रिलेट भी कर सकते हैं। रिलेशन में हम लोग मोलैरिटी को डिकोड करके मोलैलिटी पे जा सकते हैं, बट हर एक स्टेप लॉजिकल रहेगा थोड़ा, तो आप अगर अवॉइड करना चाहें तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। So thousand D multiplied by M जो होगा मोलैलिटी, मोलैरिटी, और हम मल्टीप्लाई यहाँ पे करेंगे मोलर मास से। चलिए इसको डिनोशन कुछ और दे लेते हैं अभी के लिए, क्योंकि काफ़ी सिमिलर वैल्यू हो जाएगी। सो, हम लोग लिख लेते हैं इसे मल्टीप्लाई करके मोलर मास, और ये होगा सॉल्यूट का, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा। और यहाँ पे हमें लिखना होगा थाउजेंड। ये फॉर्मूला हो गया जो हम यूज़ करेंगे। बट हमें यहाँ पे एक और बात ध्यान रखनी होगी कि जो डेंसिटी होनी चाहिए, that density should be in, पहली बार डेंसिटी सोल्यूशन की होगी जैसा हमने लिखा हुआ है, और that should be in gram per ml। हमें अभी दिया गया है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में, बट नो प्रॉब्लम क्योंकि वन एम एल और वन सेंटीमीटर क्यूब एक ही होता है, जिसके चलते जो डेंसिटी होगी वो हो जाएगी 1.06 ग्राम पर एम एल के बराबर। इसी डेंसिटी को हम लोग डायरेक्टली यूज कर लेंगे। तो चलिए फॉर्मूला में पुट करते हैं। Molality is equal to 0.8 multiplied by 1000 divided by 1000 D, D है डेंसिटी, अगेन हम लोग उसको लिख लेंगे 1.06 माइनस एम 0.8 हो जाएगा, जो मोलर मास है चलिए उसे कैलकुलेट कर लेते हैं। एच टू एस ओ फोर ये हो जाएगा 2, सल्फर होता है 32 और जो ऑक्सीजन है वो 16 होता है, 16 इंटू फोर सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई करके मिल जाएगा और हमें टोटल वैल्यू सम करके मिलेगी 98 ग्राम। तो यहाँ आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 98। आप इसे सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लें तो आपको वैल्यू मिल जाएगी, यहाँ से मल्टीप्लाई कर रहे हैं 800 डिवाइडेड बाय 981.6। थोड़ा कैलकुलेशन डेफिनेटली यहाँ पे करना पड़ेगा, Physical Chemistry है, एनएटी है, कोई कैलकुलेशन आपको बहुत लेंदी लिखे तो आप क्वेश्चन जो अदर फाइव हैं उनमें से आप पिक कर सकते हैं। तो ऐसा हमें सेलेक्ट करना होता है प्रिसाइसली कि हम कौन सी कैलकुलेशन जल्दी कर पाएंगे और कौन से क्वेश्चन एक विद इन टाइम फ्रेम हो जाएंगे। इसको डिवाइड करने के बाद हमें वैल्यू मिलेगी एट वन फोर, जो यहाँ पे हमें क्योंकि ten to the power minus three में आंसर देना है तो एटलीस्ट जो आपके पास वैल्यू होनी चाहिए वो फोर डेसिमल प्लेस तक होनी चाहिए, क्योंकि हमें ten to the power minus three तक के लिए राउंड ऑफ करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा कुछ ऐसे। जब भी आपको ये माइनस थ्री है दैट मीन्स तीन डिजिट तो आ ही जाएंगे। फोर्थ डिजिट ज़रूर लिखें क्योंकि फोर्थ डिजिट हमें बताएगा कि राउंड ऑफ करके जो इंटीजर आने वाला है वो क्या रहेगा। सो ये वैल्यू हो जाएगी eight one five. So our missing value is eight one five, जो टेन टू दी पावर, बाकी मैं मल्टीप्लाई यहाँ लगा देती हूँ, माइनस थ्री में रहेगा। ये हो गई है मोलैलिटी, मोलैरिटी हमें दी गई थी। ये रिलेशन है जिसे आपको डायरेक्टली लर्न रखना होगा। अगर आप इसे लर्न रखेंगे तो जल्दी से अगर कैलकुलेशन ओके है तो आप इसे एक विद इन टाइम फ्रेम में क्वेश्चन को कर पाएंगे। So thank you for watching.